So hey guys welcome back to my YouTube channel Arihant lecturer. Guys आज के इस video में हम बात करेंगे class 10th विज्ञान, ठीक है, इन विज्ञान का महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न जो कि 110% अगर आपको भी इस बार 10th board exam का पेपर देना है और आपने इस video पे क्लिक किया है तो आप बिल्कुल सही video पे क्लिक किया है। और आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आपने अगर इस इंपॉर्टेंट video पे क्लिक किया है तो आप video को पूरा वॉच कर लेना, क्योंकि 110% ये जो पूरे objective type के question है 2024 board में 110% गारंटी के साथ आएंगे, ठीक है, क्योंकि ये इतने इंपॉर्टेंट है कि इसके बिना पेपर बन ही नहीं सकता, ठीक है। तो आपको क्या करना, इस video को शुरू से लेकर अंत तक देखना है और जितने भी मैं बहुविकल्पी आपको प्रश्न बताऊंगा इसे आपको तैयार कर लेना है, क्योंकि अगर आप तैयार करते हो ना तो आपके बोर्ड एग्जाम में 20 अंक के जो होते हैं 20 मार्क्स के बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ठीक है, जिसका उत्तर आपको OMR sheet पे देना है। तो आपको बीसों के आंसर कहाँ से मिलेगा, कैसे देना और किस टाइप के प्रश्न आएंगे वो आज के इस video में हम देखेंगे, ठीक है। तो अगर आप इस video को देख लेते हो तो आपका 20 मार्क्स बिल्कुल पक्का हो जाएगा, क्योंकि 110% जो भी बहुविकल्पी बनेंगे वो यही से बनेंगे, ठीक है। तो ये है 2024 बोर्ड परीक्षा में ये जो प्रश्न है 100% आएंगे, इसके बाहर से आपका कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे खंड अ बहुविकल्पी टाइप के प्रश्न, उपखंड क, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपके लोग के लिए इतना मेहनत करता हूँ, आप लोग video को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे आने वाले हर एक video के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप आसानी से 70 नंबर अपने science के पेपर में अचीव कर पाओ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला question दे रखा है, 200 वोल्ट 100 वाट बल्ब को यदि 100 वोल्ट पर प्रयोग किया जाए तो बल्ब की शक्ति क्या होगी, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट question और हर बार ये आता है। सबसे पहले तो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि V1 की वैल्यू कितना दे रखा है, V1 की वैल्यू दे रखा है 200 वोल्ट एंड यहाँ पे ये वाट है तो इसे वाट को किसे दिखाते हैं P, तो P1 की वैल्यू कितना है 100 वाट और एक है यहाँ पे एक V2 भी दे रखा है, V2 की एक वैल्यू कितना है 100 वोल्ट, ठीक है। अब हमसे क्या पूछेगा, बल्ब की शक्ति यानी शक्ति की मतलब कि P2 की मान पूछ रहा है, ठीक है, पावर पूछ रहा है कि कितना सप्लाई होगा। तो यहां से हम जानते हैं कि अगर एक ये बल्ब है, ठीक है, ये एक बल्ब है, तो हम जानते हैं कि बल्ब का अगर ये जल रहा है, ठीक है, अगर V1 volt दोगे चाहे V2 दोगे तो इसका जो प्रतिरोध होगा वो समान रहेगा, ठीक है। तो अगर प्रतिरोध समान रहेगा तो हम जानते हैं कि R बराबर होता है V का स्क्वायर अपान P, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले R1 की निकालेंगे यानी R की वैल्यू हम निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे V1 हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका P1। तो यहाँ पे V1 का स्क्वायर मतलब कि 200 का आपका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, तो 200 गुणित 200 इसे हम लिख सकते हैं, ठीक है, स्क्वायर को।
और यहाँ पे P1 की वैल्यू कितना है, 100 वाट है, ठीक है, 100 वाट। तो यहाँ पे 100 वाट को पुट कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे रेला गया। अब रेलाने के बाद आपको 200 गुणित 200 करोगे तो ये हो जाएगा आपका 400, यानी आर की वैल्यू जो आ गई आपकी वो कितना आ गया, 400 आ गया, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या निकाल सकते हैं, इसके बाद हम एक और ये P की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो P बराबर हम जानते हैं कि क्या होता है, V का स्क्वायर अपान R। अब देखो यहाँ पे V2 का स्क्वायर हो जाएगा, V2 की वैल्यू कितना दिया 100, तो यहाँ से हो जाएगा 100 गुणित 100 स्क्वायर है तो दो बार लिखेंगे, एंड are की वैल्यू कितना हमने निकाला है, 400 निकाला है, ठीक है। यहाँ पे आर की वैल्यू 400, यहाँ पे 400 को आप सिंपली पुट करोगे तो दो जीरो से दो जीरो गया, और यहाँ पे चार को चार से आप इसको काटोगे 100 से तो चार दूना के आठ, चार पंचे बीस, यानी जो P की वैल्यू आ गई आपकी वो 25 वाट आएगी, ठीक है। कितनी वाट, 25 वाट। तो इसमें दे रखा है कि 50 वाट आएगी कि 25 वाट की 100 वाट की 40 वाट, तो ये आएगा आपका कितना, 25 वाट, ठीक है। दे रखा है अनंत एवं उत्तल दर्पण के ध्रुव P के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ और किस प्रकार प्रकृति का बनता है, ठीक है। तो सिंपली आप एक इस तरह से दर्पण ले सकते हो, मिरर, और ये इसका एक हम प्रकाश किरण डाले जो कि सीधे वक्रता केंद्र से होते हुए निकल गई। यहाँ पे इसका पोल है यानी कि ध्रुव है, और यहाँ पे वक्रता केंद्र हो जाएगा, और यहाँ पे बीच में फोकस हो जाएगा। अनंत से बोल रहा है डालने के लिए, तो अनंत से जब हम डालेंगे, अनंत एवं उत्तल दर्पण ध्रुव के बीच के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब, ठीक है। ये ध्रुव है, इसकी अनंत और ध्रुव के बीच कहीं भी हम रख देंगे तो इस तरह से जब ये प्रकाश की किरण डालेंगे तो ये प्रकाश की किरण जैसे इस पर पड़ेगी, ठीक है, पड़ने के बाद ये इस तरह से मतलब कि सीधे के सीधे ये परावर्तित हो जाएगी। अगर हम इसको पीछे की ओर घसकाए तो ये इसका प्रतिबिंब कहीं इधर बन रहा है, ठीक है। और एक और प्रकाश की किरण डालेंगे जो कि इस पर पड़ने के बाद जैसे डाला जाता है वैसे सीधे निकल जाती है। तो इसको भी अगर आगे की तरफ बढ़ाए तो ये कहीं ना कहीं पे मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पे मिल रहा है। तो देखो ये दर्पण के पीछे जो इमेज बन रहा है ना, ये जब भी बनेगा आपका वो आभासी बनेगा, ठीक है, आभासी बन रहा है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे, और कहाँ बना, दर्पण के पीछे, तो यहाँ पे लिखेंगे दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे पीछे बन रहा है तो आभासी। और देखो ये ऊपर बना है, ठीक है, इस पाई के ऊपर बना, अगर इसके नीचे बनता तो उल्टा प्रतिबिंब कहा जाता है, ठीक है, ऊपर बन रहा है तो ये सीधा बन रहा है, यानी कि दर्पण के पीछे आभासी और सीधा बनेगा। तो यहाँ पे देखेंगे कौन सा है आपका, यहाँ पे दर्पण के पीछे पी एम एफ के बीच, ये पी एम एफ इस पार भी आपका ना पी है और यहाँ पे एफ है, पी और एफ के बीच में बन रहा है, सही है बात।
के बीच आभासी एवं सीधा, आभासी एवं सीधा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए ही करेक्ट हो गया, ठीक है। दर्पण के पीछे पी एवं एफ के बीच आभासी एवं उल्टा, उल्टा नहीं बन रहा है। दर्पण के सामने वास्तविक एवं सीधा, ये भी नहीं है। दर्पण के सामने आभासी एवं सीधा, यहाँ एफ फोकस है, नहीं। तो आपका option number A correct correct हो जाएगा। यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन है कि निम्न परिपथ में ए एवं बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, यानी इसके और इसके बीच हमें तुल्य प्रतिरोध को ज्ञात करना है। सिंपल है। सबसे पहले तो ये और ये आपको समानांतर क्रम में दिख रहे हैं। समांतर क्रम का सूत्र होता है वन अपान आर डैश मान लेते हैं, one upon R one plus one upon R two, ठीक है। आर वन की वैल्यू एक ओम है और are to की भी वैल्यू कितना है, एक ओम है। तो one upon R dash equal एक बटा के एक प्लस एक बटा के एक, ठीक है। तो यहाँ से वन बाई आर वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक एक को जोड़ दोगे सिंपल आ जाएगा दो, ठीक है। या तो आप इसको दो बटा के एक लिख सकते हो इस तरह से। अब यहाँ से इसका मल्टीप्लाई इधर कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका आर वन टू, ठीक है, आर डैश इसको हम माने आर डैश टू और वन का वन में कर देंगे, ठीक है। R two R dash equal आपका हो जाएगा वन अपान टू। तो आर वन की वैल्यू क्या आ गई, वन अपान टू आ गई, और एक वैल्यू दिया जीरो पॉइंट फाइव ओम, ठीक है। और इसे भी हम ऐड कर देंगे, जब ये हो जाएगा, ये आपस में जुड़ गए तो इसका जो प्रतिबिंब बन जाएगा वो आपका कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आर डैश का value one upon two ohm आ गया इसका, एंड इसका दिया है जीरो पॉइंट फाइव ओम। अब ये दोनों जो है किस क्रम में हो गए, श्रेणी क्रम में। श्रेणी क्रम का फार्मूला क्या होता है, आर डबल डैश इक्वल हो जाएगा आपका आर डैश प्लस ये आर थ्री, इसको मान लेते हैं R three, R three, R dash का वैल्यू कितना one upon two plus zero point five. आपको इसे सिंपली जोड़ देना है, ठीक है। जब आप जोड़ोगे तो ये हो जाए, इतना हमने कर दिया, ठीक है। इतना करने के बाद एक का मल्टीप्लाई एक में करोगे तो एक आ जाएगा, प्लस दो का मल्टीप्लाई इधर करोगे तो दो पंचे दस यानी एक आ जाएगा यहाँ पे, और बट्टे में दो है तो दो दो को जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा, दो बट्टे के दो बराबर एक ओम आपका आंसर आ। तो यहाँ पे आपका एक ओम क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ये वाला, ठीक है। एक एक को जोड़ेंगे दो, दो बट्टे दो, दो से दो कट जाएगा, बराबर एक ओम आपका आंसर तीसरा वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एंड चौथा कि किसी दर्पण से आप चाहे कितनी दूर पर खड़ी हो, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है। संभवतः दर्पण कौन सा होगा, केवल समतल, केवल अवतल, केवल उत्तल, या तो समतल होगा या तो उत्तल होगा, ठीक है।
तो यहाँ पे आप ये जानो कि आपका जो समतल दर्पण है जिसमें आप अपना फेस देखते हो, या उत्तल दर्पण हर एक कंडीशन में जो प्रतिबिंब बनाती है वो सीधा बनाती है। तो समतल शीशा जिसमें देखते हो आप अपना चेहरा, वो भी सीधा बनाती है और उत्तल दर्पण भी सीधा बनाता है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। एंड पांचवा कि जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से गुजरता है तो न्यूनतम विचलन होता है, ठीक है। न्यूनतम विचलन किसका होता है, यहाँ पे सबसे पहले आप जानते हो उसका सूत्र था बैनी आहपी आहपी नाला। देखो यहाँ पे इसका सबसे अधिक न्यूनतम विचलन होगा, ठीक है, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, यानी ये बैगनी हो गया, ये नीला हो गया, ये ऑरेंज हो गया, ये हरा हो गया, ये पीला हो गया, ये नारंगी हो गया, ये लाल हो गया। इसमें देखा बैगनी रंग का, लाल रंग का, हरे रंग का, पीले रंग का, ठीक है। तो देखो इसमें सबसे जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से गुजरता है तो न्यूनतम विचलन होगा। सबसे ज्यादा विचलन बैगनी का होता है और सबसे कम विचलन जो होता है वो लाल रंग का। ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। अधिकतम पूछता तो बैगनी का हो जाता, लेकिन यहाँ पे न्यूनतम पूछा है तो ये लाल का होगा। छठवां है कि यदि आर प्रतिरोध के दो प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ा जाए तथा एक प्रतिरोध को इनके श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो परिणामी प्रतिरोध हमारा क्या निकल कर आएगा। तो सबसे पहले हम समांतर क्रम में अगर जोड़ देंगे इस तरह से, एक बटा के आर बराबर एक बटा के आर प्लस एक बटा के आर, ठीक है। अगर इसको हम जोड़ते हैं तो आर हमारा लस हो जाएगा और ऊपर का हो जाएगा आपका दो, तो वन अपान यहाँ पे हो जाएगा वन अपान आर इक्वल दो बटे के आर, ठीक है। अब इसी में फिर आर की वैल्यू हम निकाल देंगे, इसको आर डैश आप मान लो, तो ये हो जाएगा आपका, इधर जाएगा तो two R dash equal R, ठीक है। आर डैश बराबर ये क्या हो जाएगा आपका आर बट्टे के दो, यानी इसका उल्टा हो जाएगा जब इसको हम उल्टा करेंगे तो, ठीक है। आप समझ रहे हैं, जब आर डैश को ऊपर हम करेंगे, एक को नीचे करेंगे तो ये भी ऊपर चला जाएगा, ये नीचे आ जाएगा। आर डैश बराबर आर बाई टू, इसी में बोल रहा है कि एक श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। श्रेणी क्रम में सिंपली आपको जोड़ना है, क्योंकि श्रेणी क्रम का जो सूत्र होता है आर बराबर R one plus R two होता है, ठीक है। आर वन की वैल्यू आर बटे टू है, प्लस आर को हम जोड़ देंगे, इसका बटा कुछ नहीं तो एक मान लेंगे, एक का मल्टीप्लाई are में करेंगे तो आर प्लस टू का मल्टीप्लाई are में करेंगे तो टू are, to का वन में करेंगे तो टू। अब ये जो हो जाएगा टू आर प्लस आर को जोड़ेंगे तो हम कितना, तो यहाँ से हम टू आर प्लस आर बटे दो है, तो टू आर और आर को जोड़ेंगे थ्री, थ्री आर बटे के टू, ठीक है। तो यही आंसर आपका आ जाएगा three R two R three R upon two R upon two, तो ये वाला ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट कि कौन सा मात्रक चुंबकीय क्षेत्र का नहीं है, ठीक है, weber metre, tesla, gauss, newton, ampere inverse, ठीक है। तो देखो सबसे ध्यान देने वाली इसमें नहीं पूछ रखा है, ठीक है। बहुत सारे छात्र होते हैं सोचते हैं कि क्षेत्र है, ठीक है, कोई भी उनको एक दो याद रहता है उसको सही मार के चले आते हैं। तो ऐसे में आपका जो गॉस है ना, ये चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक नहीं है, वेबर मीटर है, टेस्ला है, न्यूटन मीटर का स्क्वायर है, ठीक है।
अब यहाँ से उपखंड ख आपका चालू होता है, जो कि जीव विज्ञान का क्वेश्चन है। क्षारक के साथ हल्दी का रंग कैसा होता है? पीला होता है कि भूरा लाल होता है कि नारंगी होता है कि अपरिवर्तित रहता है? तो ये जो है भूरा और लाल टाइप का प्रतीत होने लगेगा जब आप। नौवां क्वेश्चन आपका है कि अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान कितना होता है? 5.2 होता है कि 6.2 कि 7.2 कि 8.2 होता है, ठीक है। तो देखो जो अम्लीय वर्षा होता है उसका जो पीएच मान होता है वो 5.2 होता है, क्योंकि अम्लीय वर्षा अम्ल है तो अम्ल का जो मान होता है, पीएच मान होता है, वो सात से जब भी होगा कम होगा, ठीक है, सात से ज्यादा नहीं होगा। यहाँ पे जो भी वैल्यू दिया है सात से ज्यादा दिए गए हैं, सात से कम 5.2 है, तो उसका एक मान दिया गया है कि 5.2 होता है। अब यहाँ पे एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नेम है, ठीक है, एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नेम क्या एथेनॉल है कि एथेनल है कि मेथेनल है कि प्रोपेनल है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका आईयूपीएसी नेम होगा वो आपका ये होगा एथेनल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। एंड इलेवन नंबर क्वेश्चन की प्रोपेन का रासायनिक सूत्र है मेथ एथ प्रोप, ठीक है, कार्बन की संख्या सबसे पहले इसमें तीन। तो यहाँ पे नेक्स्ट है आपका कि प्रोपेन का रासायनिक सूत्र है मेथ एथ प्रोप, यानी कि जब भी होगा तो पहले को हम कहते हैं मेथ, ठीक है, दूसरे को कहते हैं, दूसरे नंबर आप आता प्रोप, सॉरी एथ आता है मेथ एथ, इसके बाद प्रोप, ठीक है। तो ये तीसरे नंबर पे आते हैं, यानी कार्बन की संख्या यहाँ पे कितनी होगी, तीन होगी, तो सी थ्री एच एट, ठीक है, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। देखो कार्बन की संख्या तीन होनी चाहिए, मेथ एथ प्रोप, ठीक है, तीसरे नंबर पे है तो कार्बन की संख्या तीन, तो ये वाला आपका ऑप्शन नंबर बी ग्यारह का करेक्ट हो जाएगा। एंड यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन कि कौन सा कार्बनिक यौगिक असंतृप्त यौगिक है, एथेन है कि मेथेन है कि एथिलीन है कि एथिल एल्कोहल है। तो यहाँ पे आपका जो एथिलीन है ये क्या है, असंतृप्त यौगिक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए डिब्बों में जिंक के स्थान पर टीन का लेपन होता है क्योंकि जिंक अपेक्षाकृत कम अभिक्रियाशील है, टीन अपेक्षाकृत कम अभिक्रियाशील है, जिंक का गलनांक कम होता है, टीन का गलनांक कम होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी टीन का अपेक्षाकृत कम अभिक्रियाशील है, ठीक है, टीन अपेक्षाकृत जो वो कम अभिक्रियाशील है और जिंक जो है वो बहुत जल्दी अभिक्रियाशील कर रहता है, यानी टीन की लेपन से अत्यधिक क्रियाशील ये है, ठीक है, उससे ये अपेक्षाकृत कम है, इसलिए इसमें जल्दी जंग नहीं करता है, ठीक है, खाद्य पदार्थ सुरक्षित रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका एक्यूरेट हो जाएगा। एंड यहाँ से उपखंड ग चालू होता है जो कि आपको जीव विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें देखने को मिलेंगे।
केवल जल में घुलनशील होता है, ठीक है, vitamin A, vitamin D, vitamin K, vitamin C. तो ये तो आप छः सात आठ से ही जान रहे हो कि जो जल में घुलनशील विटामिन, तो यहाँ पे जो विटामिन सी है ये जल में घुलनशील विटामिन है। एंड नेक्स्ट है कि एटीपी तथा एनएडीपी पॉइंट टू एच का निर्माण कहाँ पे होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट में, पराक्सीसोम्स में, लाइसोसोम्स में, ठीक है। देखो जो एटीपी और एनएडीपी इंटू टू एच का जो निर्माण होता है वो आपका क्लोरोप्लास्ट में होता है। कहाँ पे होता है? क्लोरोप्लास्ट में। नेक्स्ट की मुकुलन पाया जाता है प्लेनेरिया में, हाइड्रा में, लिस्मानिया में, इनमें से सभी में। तो हाइड्रा में आपका पाया जाता है। सत्तर नंबर क्वेश्चन की केवल न्यूक्लिक अम्ल तथा प्रोटीन्स के बने होते हैं, जीवाणु, क्लोरोप्लास्ट, विषाणु, प्रयांश, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका विषाणु होता है ये केवल न्यूक्लिक तथा अम्ल तथा प्रोटीन्स के बने होते हैं। आठवां के निषेचन के दौरान परागकण से निकलने वाली पराग नलिका सामान्यतः किसके द्वारा बीजांड में प्रवेश करती है? अध्यावरण, बीजांडकाय, निभावी, अंडद्वार, ठीक है। तो ये जो होती है अंडद्वार के द्वारा प्रवेश करती है। एंड उन्नीस नंबर की भोजन को निगलते समय इसे घाटी द्वारा वायु मार्ग में जाने से रोकता है। एपीफैरिक्स, एपिग्लास्टिस, एल्वियोलाई, श्लेष्मावरण, ठीक है। देखो जी को वायु का मार्ग अलग होता है और भोजन का मार्ग अलग होता है। जब हम अब भोजन को निगलते हैं पेट के अंदर तो घाटी जो होता है ना, वो घाटी क्या करता है, आकर उसे रोक कर उसे भोजन के मार्ग में ले जाता है। वायु के मार्ग में जब जाता है तो आपको लगता है कि सरक गया, जिसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो सरकना का मतलब बार बार आपको खांसी आता है तो उससे क्या होता है कि वो प्रेशर से उस चीज को बाहर निकालता है। देखो तो भोजन निगलते समय इसे घाटी द्वारा वायु मार्ग में जाने से कौन रोकता है, तो उसका नाम क्या है, ये एपिग्लाटिस, ठीक है। एपिग्लाटिस जो होता है उसे रोकता है। बीसवां कि केवल जल में घुलनशील होता है, ये विटामिन सी होता है, तो आप तो ये जानते हो, ऊपर भी ऐसा क्वेश्चन आया था, तो ये करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से खंड अब फिर से चालू हो जाता है आपका एक इक्कीस नंबर क्वेश्चन कि अवतल दर्पण द्वारा किसी वस्तु का सीधा बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए उसे कहाँ पे रखना पड़ेगा, ठीक है। देखो इसमें ऑप्शन दे रखा है दर्पण की वक्रता केंद्र सी पर, दर्पण की फोकस बिंदु एफ पर, दर्पण की वक्रता केंद्र सी और उसके फोकस बिंदु एफ के बीच, दर्पण के ध्रुव पी और उसके फोकस बिंदु एफ के बीच। तो यहाँ पे अवतल दर्पण की बात कर रहा है, तो अवतल दर्पण मतलब क्या हो गया, अगर अवतल दर्पण में हम देखो ध्रुव पी और उसके फोकस बिंदु एफ के बीच जब रखेंगे तो सीधा तथा बड़ा प्रतिबिंब एक ही कंडीशन में बनता है, ठीक है। दूसरा है कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित एक व्यक्ति को यह दोष दूर करने के लिए किस लेंस या दर्पण का उपयोग करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो इसमें उत्तल लेंस का कि अवतल लेंस का कि उत्तल दर्पण का कि अवतल दर्पण का, इसका फार्मूला आप एक ये याद कर लो, अरुद, ठीक है। अवतल दर्पण जो होता है वो ऋणात्मक होता है, उत्तल दर्पण धनात्मक, ठीक, नादू, ठीक है, ये एक फार्मूला है।
ये नहीं, ठीक है। निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, और दूर दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अब देखो यहाँ पे लेंस का प्रयोग किया जाता है कि दर्पण का, यहाँ पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूज किया है क्वेश्चन में, तो ये जब भी प्रयोग किया जाएगा लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, दर्पण का नहीं प्रयोग किया जाता है। तो यह होगा आपका निकट दृष्टि दोष है तो अवतल अवतल लेंस का, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ये करेक्ट हो जाएगा। लेंस पूछ रखा है तो लेंस पे हम ध्यान देंगे, ये नहीं कि दर्पण मार के अवतल दर्पण चले। विद्युत ऊर्जा की इकाई होती है, ठीक है, वोल्ट होती है कि वाट होती है कि एम्पियर होती है कि वाट सेकेंड होती है, ये होती है विद्युत ऊर्जा की इकाई वाट सेकेंड, ऑप्शन नंबर ये करेक्ट हो जाएगा। चौथा कि स्थिर चुंबकीय क्षेत्र में ध्रुवों के बीच किसी विद्युत धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा ज्ञात करने के लिए उपयुक्त कौन से नियम है? मैक्सवेल कार्क स्क्रू नियम, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, ओम का नियम, ठीक है। तो ये होता है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम के द्वारा हम स्थिर चुंबकीय क्षेत्र में ध्रुवों के बीच किसी विद्युत धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा ज्ञात करने के लिए उपयुक्त करते हैं। नेक्स्ट आपका फाइव नंबर दे रखा है, एक किलोवाट घंटा में जूल की संख्या होती है, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है छत्तीस गुणित दस के पावर फाइव जूल, तीन सौ साठ जूल, छत्तीस गुणित दस के पावर छह जूल, छत्तीस गुणित दस के पावर तीन जूल, ठीक है। तो ये होता है आपका छत्तीस गुणित दस के पावर फाइव जूल। अब इसी को कभी कभी लिख देगा थ्री पॉइंट सिक्स गुणित टेन के पावर सिक्स जूल, ठीक है। तो इस चीज को आपको ध्यान देना है कि कब कहाँ पे क्या होगा। अगर इसी को लिख देगा जीरो पॉइंट तीन छह गुणित दस के पावर सात जूल, तो आप इसमें कंफ्यूज हो जाओगे कि यार मैंने तो ये पढ़ा था कि three point six into ten के पावर सिक्स जूल और यहाँ पे छत्तीस गुणित दस के पावर फाइव जूल हो ही नहीं सकता, ये वाला होगा, ठीक है, लेकिन ये वाला नहीं होगा, ये वाला होगा, ठीक है। आपको इस चीज का ध्यान देना है, कभी इसको मिली में लिख देगा, कभी किसमें लिख देगा, तो इस चीज का ध्यान देना है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देख लेते हैं, पांचवें के बाद छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट तुल्य है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है वो किस कितने के तुल्य है? 1.6 point सिक्स इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस जूल, three point two into ten के power minus twenty four joule, three point six into ten के power sixteen joule, one point six into ten के पावर नाइनटीन जूल। तो क्या एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके तुल्य होता है? तो देखो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो था one point five into ten के पावर माइनस उन्नीस जूल के तुल्य होता है। जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ पे होता है? क्रिस्टलीय लेंस पर, स्वच्छ मंडल कार्निया पर, परितारिका पर, पुतली पर, ठीक है। तो देखो जो सबसे ज्यादा इसका अपवर्तन होता है वो स्वच्छ मंडल यानी कार्निया पर होता है। इसके बाद यहाँ से उपखंड ख आ जाता है, जहां से आपका रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री के क्वेश्चन है। प्रोपेनॉल है C three H five O H, C two H five O H, C three H six O H, C three H seven O H, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोपेनॉल हमसे पूछ रखा है कि कौन सा सूत्र है, तो यहाँ पे C three H seven O H क्या है, ये प्रोपेनॉल है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो हाइड्रोजन है वो बैलेंस है और इन सब में हाइड्रोजन बैलेंस नहीं है। खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए डिब्बों में जिंक के स्थान पर टीन का लेपन होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आया था ऊपर, तो हम जानते थे कि टीन अपेक्षाकृत कम क्रियाशील होता है जिंक के स्थान पर, ठीक है, इसीलिए टीन को, टीन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट कि बेकिंग पाउडर को गर्म करने से कौन सी गैस निकलती है? सीओ निकलती है, N A two C O three, C O two carbon dioxide, O two oxygen. यानी कि बेकिंग पाउडर को जब हम गर्म करते हैं तो कौन सी गैस निकलती है? ये आपका निकलती है C O two gas, carbon dioxide. Next की निम्नलिखित में अम्लीय लवण कौन सा है? N A C L, N A H S O four, N A two S O four, K C N. तो यहाँ पे N A H S O four क्या है? एक तरह का अम्लीय लवण है। एंड आपका ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तनु अम्ल के साथ संयोग करके हाइड्रोजन गैस निकालता है? क्लोरीन, तांबा, जस्ता, सल्फर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये जस्ता जो है ये तनु अम्ल के साथ संयोग करके हाइड्रोजन गैस निकालता है। थर्टीन नंबर है कि कार्बन परमाणु की संयोजकता कितनी होती है? दो की तीन की चार की पाँच, ठीक है। तो ये आपने पढ़ा होगा कि जो कार्बन परमाणु की संख्या होती है, एक एच यहाँ पे लगा होता है, एक एच यहाँ पे लगा होता है, एक एच यहाँ पे, एक एच यहाँ पे, यानी कि सी फोर होता है, ठीक है, सी एच फोर। तो यहाँ पे चार आपका करेक्ट हो जाएगा, इसका चार परमाणु की संख्या होती है। यहाँ से आ जाता है आपका उपखंड ग, जो कि इसमें दिया गया है जीव विज्ञान के क्वेश्चन बायोलॉजी। पुरुष में लिंग गुणसूत्र होता है X Y X X Y X. तो जो पुरुष में जो गुणसूत्र लिंग होता है वो आपका क्या होता है? ये एक्स और वाई होता है, ठीक है। और स्त्री का क्या होता है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। पित्तरस का स्राव होता है पित्ताशय में, यकृत में, अग्नाशय में, अमाशय में। देखो जो पित्तरस होता है उसका स्राव आपका कहाँ पे होता है? यकृत में। कहाँ पे? यकृत में। पुष्प के कितने भाग होते? तीन होते कि चार की पांच की छह, ठीक है। देखो जो पुष्प के भाग होते हैं वो चार होते हैं। नेक्स्ट कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, अमीबा में, ईस्ट में, प्लाज्मोडियम में, लिस्मानिया में, ठीक है। तो अलैंगिक जनन जो होता है वो आपका ईस्ट में होता है। पृथक्करण का नियम प्रस्तुत किया था चार्ल्स डार्विन ने, ह्यूगो डी व्रीज ने, ग्रेगर जॉन मेंडल ने, रॉबर्ट हुक ने। ये आपको किया था ग्रेगर जॉन मेंडल ने पृथक्करण का नियम। केवल प्रोटीन के बने होते क्लोरोप्लास्ट, लाइसोसोम्स, प्रियांश, जीन, ठीक है। ये क्वेश्चन ऊपर भी आया था। तो आपका जो प्रियांश होते हैं ना ये केवल प्रोटीन के बने होते हैं। निम्नलिखित में कौन सा जीन प्रारूप शुद्ध गोल बीजों को प्रकट करता है? ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Small T small T capital T small T small T capital T capital R capital R, ठीक है। तो यहाँ पे जो कैपिटल आर कैपिटल आर होता है ये शुद्ध गोल बीजों को प्रकट करता है। आज के इस video में बस इतना ही, मिलूंगा एक नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।